Bigg Boss 17 में अंकिता लोखंडे और विक्की जैन के बीच ऐसा क्या हुआ जो दोनों ने शादी के ऊपर उठा दिए सवाल? आखिर क्यों अंकिता ने कहा कि भूल जा कि हमारी शादी हुई है? इन सवालों का जवाब आपको इस वीडियो में मिलेगा। नमस्कार, मैं हूं रोहित भामला और आप देख रहे हैं Reporter Ji. सलमान खान द्वारा होस्ट किए जाने वाले बिग बॉस 17 में हर दिन एक नया दिलचस्प मोड़ आता रहता है। वीकेंड का वार के दौरान सलमान खान ने ऐश्वर्या शर्मा और खानजादी को उनके अपमानजनक व्यवहार के लिए फटकार लगाई और अब बिग बॉस ने विक्की जैन को शो में दिमाग के घर में स्थानांतरित करने का फैसला किया है। इसके चलते अंकिता लोखंडे और उनके पति विक्की के बीच बड़ी लड़ाई हुई है। बिग बॉस 17 के नए प्रोमो में अंकिता अपने पार्टनर पर भड़कती हुई नजर आ रही है। ये सब तब हुआ जब बिग बॉस ने अभिनेत्री को बताया कि विक्की अपने नए घर में खुश है। प्रोमो की शुरुआत बिग बॉस 17 द्वारा विक्की को दिमाग के घर में स्थानांतरित करने से होती है, जबकि अंकिता उसके बिना दिल के घर में अकेली रह जाती है। बाद में जब बिग बॉस ने लोखंडे को बताया कि जैन खुश है तो अभिनेत्री चिढ़ जाती है। वह रियलिटी शो में अपने पति पर जमकर बरसती है। अंकिता विक्की से कहती है कि तुम कितने स्वार्थी और बेवकूफ हो, किस्मत खराब हो गई मेरी जो तेरे साथ रह रही हूं। अब भूल जा कि हमारी शादी हुई है, आज से तू अलग और मैं अलग। तू ऐसा ही था हमेशा से शातिर, तूने मुझे इस्तेमाल किया है, कृपया जाइए आप यहां से। वहीं एक प्रोमो में देखा गया है कि अंकिता विक्की से पूछती है कि क्या बात कर रहे हो सुबह से, तुम सबके मैटर सॉल्व करते हो, तुम्हें लगता नहीं है कि तुम्हारा अपना भी एक मैटर है? जिसके जवाब में विक्की कहते हैं कि नहीं कर सकता, मैं हार गया हूं। अंकिता कहती है कि तुम्हें लगता नहीं है कि जो तुम कर रहे हो वो गलत है? जवाब में विक्की कहते हैं कि मैं डिसरिस्पेक्ट करता हूं, मैं रिश्तों को सही तरीके से नहीं चला रहा हूं। फिर अंकिता सवाल करती है कि क्या तुम मुझे खुद से अलग कर रहे हो? दोनों की बातचीत बहस में बदल जाती है और बात गलत और सही की होने लगती है। अंकिता कहती है कि मेरा सवाल करना तुम्हें गलत लगता है, जिसके जवाब में विक्की कहते हैं कि मैं गलत हूं, तुम अंकिता लोखंडे हो, तुम हमेशा सही रहती हो, तुम सेलिब्रिटी हो और मैं तुम्हारा पति। मैं क्या हूं, मैं कुछ नहीं हूं। अब देखना यह होगा कि ये लड़ाई क्या रूप लेती है और कहां तक बढ़ती है। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। ऐसी ही तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए Reporter Ji. धन्यवाद।